नमस्ते विज्जे लश्मी फूर्टीप्स में आपका स्वागत है आज मैं बनाने वाली हूँ मश्रूम की सबजी तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए हम लेते हैं कटा हुआ प्याज लैसून टमाटर और छोटा सा अद्रक उसके बाद अब सबको मिलाकर पीस लेते हैं इस तरह से ये देखिए हमने पीस लिया है हाँ हमारा मस्रूम इसे हमने काट लिया है पहले से आप अपने हिसाब से इसे काट सकते हैं आपको जीस तरीके से काट ना हो फिर इसको दो लिया है यह देखिए अब हम लेते हैं एक कड़ाही में तेल इस तरह से तेल आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जैसे आपको ज्यादा तेल वाला खाना पसंद है तो आप लोग अपने हिसाब से तेल डाल सकते हैं फिर इसमें डाल देते हैं लाल मिर्ज मिर्च को भी आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल लेना फिर मैंने डाला है इसमें जीरा आधा चम्मच यह देखें जीरा हमारा भून गया है अब थोड़ा सा लाल हो गया है अब हम इसमें डालते हैं पीसा हुआ मसाला प्याज लसुन टमाटर वाला इस तरह से डाल लेना है सबको बारी बारी करके इस तरह से चलाते रहना है देखे अब इसमें डालना है हल्दी का पाउडर इस तरह से हल्दी पाउडर डालने के बाद अब हम इसमें डालने वाले हैं स्वादनुसार नमक देखे लाल मीच यह है हमारा गरम मसाला आप लोग चाहे तो इसमें जीरा का पौडर भी ढाल सकते हैं आप जो चाहे मसाला डाल सकते हैं अपने घर में जैसा कि आप लोग गरम मसाला खाते ही तो ये देखिए अब हमारा मसाला पुरी तरह से पक गया है इसमें से तेल छोड़ना सुरू हो गया है इस तरह से देखिए ये अब थोड़ा बचा है पकने वाला है लगभग हमारा मसाला पक गया है ये देखिए इस तरह से पुरी तरह से लाल हो गया है हमारा मसाला अब हम इसम हो गई है अब डालते हैं इसमें थोड़ा उबाल आने के बाद हम लोग जो कटा हुआ मश्रूम तर्म या इस तरह से आपको उबालाने के बाद मस्रूम को डालना हैं देखिए जैसे मैं डाल रहे हैं कि इस तरह से डाल लेना है मैं आज मैंने मश्रूम को इसी तरह से बनाया है सब लोग अपने घर में अलग अलग तरीके से बनाते हैं यह देखिए अब हम इसको ढ़क देते हैं पकने के लिए तक भक दस मिनट तक ढ़क देंगे पकने के लिए इस तरह से यह हमारा दस मिनट लगभग हो गया है यह देखिए अब हमारा मश्रूम पक चुका है इस तरह से ग्रीवी आप लोग अपने हिसाब से रख सकते हैं जैसे आपको ज्यादा रस्त वाला खाना हो तो या फिर सुखा बना सकते हैं यदि आपक पुरा देखने के लिए धन्यवाद